आपदा का रंग ना तो कांग्रेसी होता है और न भाजपाई सिंधिया रतलाम जिले के ग्राम पिपलिया जोधा में भारी बारिश से हुए नुकसान का जायजा लेने किसानों के बीच पहुंचे ज्योतिरादित्य सिंधिया ने किसानों से कहा कि सिंधिया परिवार का मुखिया होने के नाते मैं सुख की घड़ी में चाहे आपके साथ रहूं या ना रहूं, मगर दुख की घड़ी में जरूर आपके साथ रहूंगा। उन्होंने कहा बारिश और अतिवृष्टि से हुई किसानों की नुकसानी पर राजनीति नहीं होनी चाहिए। आपदा का रंग ना तो कांग्रेसी होता है और ना ही भाजपा, ये आपदा पीड़ित जनमानस का होता है। सिंधिया ने कहा कि मध्यप्रदेश सरकार केंद्र सरकार से कहे कि जल्द से जल्द सहायता राशि उपलब्ध कराए, जिससे बाढ़ प्रभावित और अतिवृष्टि से जिन किसानों को फसल बर्बाद हुई है उन्हें राहत राशि मिल सके। एमपी न्यूज़ कास्ट के लिए आर के शर्मा की खास रिपोर्ट।
से कि जो ये बाढ़ नहीं आया है मालवा में, ये एक आपदा आई है, केंद्र सरकार के आपदा कोष से भी राशि दिलवाई जानी चाहिए ताकि आप लोगों को सहूलियत हो।